हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं राहुल शर्मा, आपका बिजनेस स्टडी मेंटोर, और आप सभी का स्वागत करता हूं eazily के प्लेटफॉर्म पे। शिखर 2.0 रीलोडिंग एंड अपलोडिंग। तो कैसे हैं मेरे प्यारे साथियों, मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, कैसे चल रही है पढ़ाई? तो स्टाफिंग हो गया है समाप्त, अब आगाज़ होगा नए चैप्टर का। चैप्टर का नाम है directing. भैया सब कुछ बढ़िया हो चुका है, प्लानिंग बढ़िया हो चुकी है, ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर सेटअप हो चुका है, उसके अंदर बंदे भी हमने बढ़िया डाल लिए हैं, पर उन बंदों को देना क्या है? डायरेक्शन। उन बंदों को सही दिशा दिखानी है। इंसान चलते चलते भटक जाता है, दिशाहीन हो जाती है। जब इंसान दिशाहीन हो जाता है तो वो जो काम कर रहा है उसकी, उसका जो रिजल्ट है ना, वो किसी काम का नहीं है, या उससे जो भी आउटपुट है वो नलीफाई ज़ीरो हो जाता है। तो दिशाहीन जब हो जाता है इंसान तो उसको चाहिए प्रॉपर डायरेक्शन। और डायरेक्शन सिर्फ ये नहीं कि उसको दिशा दिखाना। डायरेक्शन में हम बात करते हैं, यहाँ पे लीडरशिप की बात करते हैं, यहाँ पे मोटिवेशंस को लेकर भी बात करेंगे। तो directing अपने आप में क्या है, उन सब चीज़ों को आज हम पढ़ेंगे। directing को थोड़ा समझेंगे, Meaning की बात करेंगे, फीचर की बात करेंगे, साथ ही साथ directing के Importance की भी बात करेंगे। तो जब कोई दिशाहीन हो जाता है तो आप क्या देते हो उसको? डायरेक्शन देते हो, जिससे वो इफेक्टिवली और एफिशिएंटली काम कर सके और जो गोल आप अपनाना चाहते हो वो गोल फुलफिल कर सके। सो स्टाफिंग तक सब बढ़िया हो जाता है, पर उस प्लान को प्रॉपरली एग्जीक्यूट कौन करेगा? हमारा directing करेगा। तो चलिए बात करते हैं आज उसी बारे में, और हमारा टॉपिक है meaning of directing. तो दिशाहीन हो जाते हैं, बाहुबली देखा है, चाहे directing में देख लीजिए, चाहे आप इसको लीडरशिप में काउंट कर लीजिए, हम सब पढ़ेंगे, मोटिवेशन में भी पढ़ेंगे, तो आपको बाहुबली मूवी के अंदर सारे मिल जाएंगे भैया। ठीक है, कहीं ना कहीं लीडर भी दिखने को मिल रहे हैं, कहीं ना कहीं मोटिवेट भी करते हैं। मोटिवेट कहाँ करते हैं आपने देखा है ना, कहाँ करते हैं मोटिवेट? जब वो सब हार मान लेते हैं और बोलते हैं कि भैया जो ये पहली बार टूट, टूट गया है, ये जो उनका वो होता है स्ट्रक्चर, मौत है, ये सब मर जाएंगे, सब मर जाएंगे, तो क्या होता है मौत क्या है वगैरह वगैरह, वो भाषण देते हैं। वो लीडरशिप क्वालिटी भी दिखाता है, मोटिवेशन दिखाता है। मोटिवेशन के कितने प्रकार होते हैं ये चीज़ें भी पढ़ेंगे। तो यहीं से हम directing को हम मानते हैं भैया बाहुबली मूवी देखेंगे और बाहुबली के साथ directing मूवी को समझते जाएंगे। ठीक है, मूवी तो याद है सबको, कण कण में अच्छी तरह याद है, तो बस उनके कुछ पार्ट्स को याद करते जाएंगे और directing समझते जाएंगे। तो पहला बात क्या होता है, directing function of management entails educating, directing, motivating and inspiring the workforce so that the efforts lead to the accomplishment of organizational objective. तो directing बेसिकली करी क्यों जा रही है? जैसे मैंने बताया ना कि आदमी चल रहा है, सीधा चल तो रहा है, पर कहीं ना कहीं वो मुड़ जाता ही हूँ बिना वजह। सही जा रहा था पर होता है इंसान अपने दिमाग में चलता रहता है, यार क्या कर रहा था मैं, ये ले ऐसे घूम गया, चलो वापस।
अरे भाई रुक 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 भाई कहाँ जा रहा है, वापस घूम वापस घूम, इधर चलो वापस। तो बेसिकली आप डायरेक्शन सही होता है, पर कई बार आप अपने रास्ते से भटक जाते हो। तो directing जैसे भाई साहब बता रहे हैं, हमारे छोटे से भैया ऑर्डर दे रहे हैं, ठीक है, अब लग रहा है सर इतना सा, अरे बॉस छोटा हो बड़ा हो डजेंट मैटर, क्यूट लग रहा था मेरे को, लगा दिया मैंने, ठीक है। So directing function of management entails educating, directing, सब कुछ educating, directing and motivating and inspiring the workforce so that their work lead to the accomplishment of organizational objective. तो वो जो काम हो रहा है वो काम अगर बीच में कहीं भटक जाए, रास्ता इधर से उधर हो जाए, तो वो रास्ते को वापस से घुमा के अब सीधा चलो भाई, उसको सही दिशा में वापस लेकर आ जाना, दैट इज डायरेक्शन. सही तरह से बोलते ना यार, दो दिन बढ़िया काम से पता नहीं आज क्या हुआ इनको, काम नहीं हो रहा है, सही इधर इधर ये खराब कर दिया, ये देखिए कितने सारे मशीन्स खराब हो गए, दो मशीन मेरी खराब हो गई है, इतने सारे पार्ट्स खराब हो गए हैं। माइट भी क्या पता जो एम्प्लॉय हो वो थोड़ा टेंस्ड हो, उसको मोटिवेशन की रिक्वायरमेंट हो, मोटिवेट करो तो क्या पता काम कर जाए। directing का पार्ट भी मोटिवेशन ही कहलाता है, ठीक है। चलिए जी आगे बात करते हैं। तो हम अगर बात करें, कुछ डेफिनेशंस दे रखे हैं कुछ ऑथर्स ने directing को लेकर, तो डेफिनेशंस कौन से कौन से उनको थोड़ा सा रीड कर लेते हैं हम। Directing is telling people what to do and to see that they do in the best of the ability, that is Ernest Dale. ये बेसिकली आप देखिए, आपके फादर, आपकी मदर जो आपको बीच बीच में ही बताते रहते ना, हर किसी के माँ बाप बोलते हैं, हमारे माँ बाप ने बोला है तुम्हें इतनी सब फैसिलिटी मिल गई है, हमारे टाइम में कुछ नहीं था बेटा, साइकिल से जाया करते हम लोग, दस दस किलोमीटर साइकिल चलाते थे, पच्चीस पैसे देने पड़ते, एक दिन का भाड़ा लगता था साइकिल का, साइकिल नहीं होती पैदल जाता दस दस किलोमीटर। आज तो तुम्हें बाहर निकलने में जोर आ जाता है, बाहर निकलते स्कूटी चाहिए, एक्टिवा चाहिए, गाड़ी चाहिए, धूप में तुम निकल नहीं पाते हो। क्या कर रहे हो? टोंट मार रहे, टोंट नहीं मार रहे, वो आपको डायरेक्शन दे रहे हैं। कहीं ना कहीं आप भटक जाते हैं, आप अपने उद्देश्य से थोड़े से इधर उधर हो जाते हैं, ठीक है, होता है। लाइफ जैसे आगे बढ़ी स्टेज आएगी, जैसे कि अभी आप टेंथ, टेंथ से पहले आपकी लाइफ और इलेवन ट्वेल्थ में आपने अपनी लाइफ में बहुत फ़र्क देख लिया होगा। अब आप थोड़ी फ्रीडम चाहते हैं, थोड़ी आज़ादी चाहते हैं। हर बार आपको बताना ज़रूरी है क्या मैं अपने हिसाब से डिसीजन नहीं ले सकता क्या? क्या हुआ, आप थोड़े से आज़ाद हो गए, आज़ाद होने से आप भटकना भी चालू हो गए। वहाँ पेरेंट्स क्या कर रहे हैं, आपको खींच रहे हैं, सही दिशा में लेकर आ रहे हैं, मीन्स क्या कर रहे हैं, डायरेक्ट कर रहे हैं। तो that is directing, telling people what to do, क्या करना चाहिए, और साथ ही साथ ये ध्यान भी देना। भाई बोल के चले जाओ तो बात ही खत्म हो गई, बोल के चले जाना नहीं, ये देखना भी है कि वो सही से वो काम कर रहा है या नहीं कर रहा।
कई होते हैं बच्चे, भैया दसवीं क्लास तक तो बहुत ही इंटेलिजेंट था यार, बहुत इंटेलिजेंट था बच्चा ये, पता नहीं इलेवन ट्वेल्थ में क्या हो गया इसको, पास होने के लाले पड़ रहे हैं इसके यार, क्या पता कोई समस्या हो, बैठ के बात नहीं करी हो, क्या पता उसने स्ट्रीम जो चूज़ की वो समझ में नहीं आ रही हो, वहाँ उससे बात करो, समझो, समझाओ, तो वो उसको आप सही गाइड भी कर सकते हो। ठीक है, तो directing is all about motivating, leadership, communication, talking, इन सब के बारे में बात की जाती है। Direction is a complex function that includes all those activity which are designed to encourage subordinates to work effectively and efficiently. तो directing में वो सारी चीजें हैं, इसलिए कॉम्प्लेक्स क्यों कर रहे हैं, वो सारी चीजें हैं जो क्या करते हैं, डिजाइन किसके लिए है, इनकरेज करनी, किसको इनकरेज करोगे, सबॉर्डिनेट को इनकरेज करोगे। ठीक है भैया, आप देखते हो ना, कई ऑर्गेनाइजेशन होती है जो आ, साल के आखिरी होती है, जब मार्च एंडिंग हो जाती है उसके बाद बाहर ले जाती है अपने एम्प्लॉइज को घुमाने के लिए, कोई गोवा लेके जा रही है, कोई कहाँ लेके जा रही है, पिक्स आती है स्टेटस में देखता रहता हूँ मैं। कोई कंपनी अच्छा अगर उसने टारगेट कर दिया तो उसको बाहर विदेश भेज देती है, उनके लिए पार्टी फंक्शन ऑर्गेनाइज कर देती है। तो directing बड़ा कॉम्प्लेक्स है, ये नहीं कह सकते। अब देखो क्यों ऐसा क्यों बोल रहे हैं कॉम्प्लेक्स फंक्शन, समझिए इस चीज़ को। हर जैसे अपन बात करते हैं भैया, क्योंकि directing ट्रीट किसको कर रहा है, directing बेसिकली डील किससे कर रहा है, ह्यूमन बिहेवियर से। और हर ह्यूमन का बिहेवियर क्या होता है, ह्यूमन बिहेवियर अलग अलग होता है, हर का नेचर अलग होता है, थॉट प्रोसेस होता है, सोचने की क्षमता अलग होती है। किसी चीज को कोई पॉजिटिव वे में देखता है, कोई उसको नेगेटिव वे में देखता है। तो आपने जो एक तरीका अपना किसी एक एम्प्लॉय पे अपनाया, अगर वो सक्सेसफुल हो गया, डजेंट मीन कि सभी पे वो तरीका एप्लीकेबल होगा। भाई किसी को मोटिवेट कर रहे हो तो कोई पैसे से मोटिवेट होता है, कोई स्टेटस से मोटिवेट होता है, समझ रहे हो बात। सबके लिए मोटिवेशन पैसा नहीं होता, किसी के लिए स्टेटस होता है, रिकॉग्नाइजेशन होता है, किसी के लिए पैसा होता है, समझ गए, किसी के लिए सेफ्टी एंड सिक्योरिटी होता है। तो directing क्या है, कॉम्प्लेक्स है। क्यों कॉम्प्लेक्स है? क्योंकि यहाँ पे आपको उन सब एक्टिविटीज को इंक्लूड करना है, इस तरह से डिजाइन करना है कि वो इंकरेज करे। किसको इंकरेज करेगा? सबॉर्डिनेट। और सबॉर्डिनेट है कौन? ह्यूमन। और ह्यूमन का नेचर कैसा है? अनप्रेडिक्टेबल है। जैसे कि वो देखते हैं ना, मीम्स देखते हो, रील्स देखते हो इंस्टाग्राम पे, वो वाइफ वाली रील्स आती रहती है, कितना समझाऊं मैं, कभी ये इसका मूड ऐसा होता है, कभी इसका मूड ऐसा होता है, कभी इसका ऐसा होता है, कभी इसको ऐसा जाता है। तो वाइफ भी क्या है, ह्यूमन नेचर है। और हस्बैंड क्या कर रहा है, बड़ा ही कॉम्प्लेक्स फंक्शन फॉलो कर रहा है डायरेक्ट करने के लिए, उसको मोटिवेट करने के लिए, सही दिशा में काम करवाने के लिए। देखो मैंने कहा आपको ज़िंदगी में, ज़िंदगी के अंदर directing या कोई भी चीज़ पढ़ो बिजनेस स्टडी की, आपकी प्रैक्टिकल लाइफ से। कहीं होगी गर्लफ्रेंड भी होगी, होगी, सच बात है, है ना।
तो आपकी जब गर्लफ्रेंड का मूड ऑफ हो जाता है तो क्या करते हो आप? Directing करते हो, उसको मोटिवेट, उसको खुश करते हो, लीडरशिप, है ना, करते नहीं करते हो? फूल लेके जा रहे हो, चलो आज अपन घूमने चलेंगे, आज मूवी देखने चलेंगे, आज का मूड ख़राब है, ठीक है। कईयों के दो तीन होते हैं भैया, एक ही नाम से सेव कर लेते हैं या अलग अलग baby one, baby two, baby three, कहीं कन्फ्यूजन ना हो जाए। फिर सबको अलग अलग मोटिवेशन दिए जा रहे हैं, सबको अलग अलग डायरेक्शन दिए जा रहे हैं, ठीक है। सो ये कॉम्प्लेक्स फंक्शन है, तो आप उस कॉम्प्लेक्स फंक्शन को फुलफिल कर रहे हैं, पर पढ़ाई ज़रूरी है पहले। तीसरा, directing deals with the steps a manager takes to get subordinate and others to carry out the plan. तो directing डील्स क्या है? A step a manager takes to get subordinate and others to work और to carry out the plan. इसे भी directing कहते हैं कि कैसे काम कराया जाए, कैसे अपने काम को सक्सेसफुल, अपने ऑर्गेनाइजेशन गोल को अचीव किया जाए। Is it clear? आगे बात समझ में? अब directing पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा, आ गया होगा मज़ा, ठीक है। इतने सारे एग्जाम्पल मिल गए तो मज़ा आ ही गया सर, ठीक है। चलिए जी, नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं <clears throat> features of directing. Features of directing की यहाँ पे बात की जाती है। और मैंने हमेशा क्या कहा आपको कि अगर आप कंसेप्ट समझ में आते हैं तो features बड़े आसान तरीके से समझ में आ जाते हैं। तो सबसे पहला देखिए directing का उद्देश्य क्या है? काम करवाना। क्यों करवाना है? ऑर्गेनाइजेशन गोल को अचीव करना। यहाँ माथापोड़ी किससे करनी है? ह्यूमन नेचर से करनी है, ठीक है। कुछ पॉइंट समझ में आ गए? चलिए देखते हैं। तो पहला हम बात कर लेते हैं भैया, यहाँ पे क्या क्या बात बोलना चाहता है हमसे। यहाँ पे कहना चाहता है directing इनिशिएट एक्शन, जैसे मैंने बताया सबसे पहला काम ही कि directing क्या करता है, एक्शन इनिशिएट करता है। बेस तो बन गया, प्लानिंग ऑर्गेनाइजिंग स्टाफिंग से बेस तो बन गया, अब उसको प्रॉपरली एग्जीक्यूट करना भी ज़रूरी है। वो कौन करेगा? Directing करेगा, इनिशिएट करवाएगा एक्शन। सेकंड, directing जो है कंटिन्यूस फंक्शन है, कंटिन्यूस फंक्शन बोल लो, कंटिन्यूस फंक्शन बोल लो। ऐसा है तो नहीं आज डायरेक्शन दे दिया और भूल के चलो भैया, क्या बोला था फर्स्ट डेफिनेशन क्या पढ़ा था? फर्स्ट डेफिनेशन क्या पढ़ा अपन ने कि directing क्या बोल रहा है कि ये उसको बताना है क्या करना है और ये भी देखना कि भैया वो सही ढंग से कर रहा है नहीं कर रहा। तो directing कंटिन्यूस फंक्शन है, ऐसे बोल के आराम नहीं कर लेना, बोल दिया आप कर लेंगे अपने से, ना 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 ना, ध्यान भी रखना कि वो कर रहा है या नहीं कर रहा, क्योंकि करते करते ही तो आदमी ट्यों ट्यों यहाँ निकल जाता है, ठीक है। Directing take place at every level, ठीक है, चाहे वो टॉप मैनेजमेंट हो, लोअर मैनेजमेंट हो, मिडिल मैनेजमेंट हो, हर एक लेवल पे डायरेक्शन की रिक्वायरमेंट होती है। Directing flows from top to bottom, obviously ऊपर से आदेश आते हैं, इसके पास इसके पास आएगा, फिर ये इसको देगा, फिर ये इसको देगा, that is top to bottom.
परफॉर्मेंस ओरिएंटेड होती है directing और human element होता है। तो जैसे अपन ने तीन चार पॉइंट पढ़े थे, देखा वहीं से बन के निकल गए। तो अगेन थिंग इज कि आप कई बार बच्चे बोलते हैं सर इतने सारे पॉइंट याद करने पड़ेंगे, ठीक है। कई होते हैं सर यहाँ से कुछ वर्ड, जैसे मान लिए डी आई ए, तो डी directing हो गया, सी डी, डी सी डी, कुछ भी बना लेते हैं, ठीक है। तो ऐसे बना, अरे इतना बनाने की जरूरत ही क्यों, ये अलग से याद और करो। अगर आपने उसका कंसेप्ट समझ लिया, वही कंसेप्ट से निकलेंगे बेटे बातें, तो उसका अगर आपने डेफिनेशन समझ लिया तो वहीं से निकल के आ जाएगा वो क्या कहना चाहता है आपसे, ठीक है। आगे बात समझ में। चलिए जी, तो अब एक एक चीज़ को पढ़ लेते हैं। ये लो, everybody dance now, directing. Boss बोल रहा है तो कौन मना ही करने वाला है, सबको करनी नौकरी प्यारी है भैया, सैलरी मिलेगी, डांस करो तो भैया डांस करेंगे सारे। चलिए जी नेक्स्ट आगे बात करते हैं हम। तो हमसे क्या बोलना चाहता है भैया, ये ये बोलना चाहता है, आगे चलते हैं। तो यहाँ पर हम बात करते हैं एक एक चीज़ को लेकर, directing इनिशिएट एक्शंस को लेकर। Other function prepare the base of action by giving the direction और instruction, manager initiates the action. तो अदर फंक्शन जो है बेस क्रिएट करता है, एक्शन जो एक्शन होना है उसके लिए कौन बेस क्रिएट करता है, कौन बेटा, directing. मतलब directing बेस थोड़ी क्रिएट कर रहा है। स्टाफिंग जो हो गया, ठीक है, हमारा प्लानिंग जो हो गया, ऑर्गेनाइजिंग, ये बेस क्रिएट करता है। directing क्या कर रहा है, directing उसको एग्जीक्यूट करने का काम करता है। आई बात समझ में। नेक्स्ट कंटिन्यू फंक्शन है, जैसे बताया मैंने आपको, manager has to continuously guide, supervise and motivate subordinates. One can not just rest issuing orders and instruction. बस आपने ऑर्डर दे दिया और सामने वाला हाँ भाई हाँ ठीक है कर लेंगे, वो चीज़ नहीं होगी। ये भी ध्यान रखना कि वो ढंग से कर रहा नहीं कर रहा, और बीच में अटक जाए तो वापस से उसको सही करना। तो इसलिए क्या है, ये कंटिन्यूस फंक्शन है, ठीक है। Directing is pervasive, it take place at every level, every location. Time spend in directing is comparatively more at operational level. Operational level पे ज़्यादा directing होती है क्योंकि सुपरवाइजर को सब कुछ ध्यान रखना पड़ता है, ध्यान देना पड़ता है कि भैया ये मशीन, मशीन में कुछ खराबी तो नहीं आ गई, वर्कर सही से काम कर रहा है नहीं कर रहा, हमने इतना ऑर्डर दिया था, इतना ऑर्डर कंप्लीट हुआ नहीं हुआ, आज में कितना कम पड़ गया, क्यों नहीं हुआ, ये सब चीज़ें। और ऑपरेशनल लेवल में ज़्यादा ह्यूमन नेचर की माथा फोड़ी होने के चांसेस होते हैं, तो उनको सही करना, ठीक है। तो इन चीज़ों को यहाँ पे ध्यान दिया जाता है। तो directing is pervasive, हर जगह एप्लीकेबल है, कंटिन्यूस फंक्शन है, ठीक है। चलिए जी नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं that is directing flows from top to bottom. Next अगर बात करें परफॉर्मेंस ओरिएंटेड, और उसके बाद करेंगे human element. तो that is fourth, fifth and six हो जाएगा, ये फोर्थ हो जाएगा, ये फिफ्थ हो जाएगा और ये सिक्स पॉइंट हो जाएगा हमारा। Directing flows from top to bottom बता ही चुका हूँ, सुपीरियर से लेकर सबॉर्डिनेट, ऑब्वियसली सुपीरियर इशू करता है, डायरेक्शन देता है, फिर उसके नीचे जो सबॉर्डिनेट है उसके नीचे जो है उसको ऑर्डर, उसको ऑर्डर, उसको ऑर्डर, ऐसे directing जाता जाएगा। That is superior gives और action to their subordinates. Every manager can direct their immediate subordinate and take direction from immediate superior. Simple सी बात है। जैसे यहाँ पे मान लीजिए ये रहा, ये इससे ऑर्डर आया तो ये इसको ऑर्डर देगा, ये इसको ऑर्डर देगा तो ये इससे ऑर्डर लेगा, सिंपल सी बात है। परफॉर्मेंस ओरिएंटेड होता है, directing functions direct the performance of individuals toward the achievement of organisation goal. The aim of directing is to bring efficiency in the performance. Directing क्यों ही कर रहे हैं, टाइम पास करने के लिए कर रहे हैं क्या? कुछ उद्देश्य है उसको पूरा करना, और ऑर्गेनाइजेशन उद्देश्य क्या है, काम अच्छी तरह करना, effectively and efficiently. Human element, directing involve study and moulding of human behaviour to improve interpersonal and intergroup relationship. वही जैसे मैं बताया आपको, human element बड़ा ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है। लड़ाई झगड़े हो जाए, विचार नहीं मैच करे तो फिर कुछ ना कुछ सत्यानाश होगा, होता ना। कई बार ईगो क्लैश कर जाता है बड़े बड़े लोगों का, मैनेजर्स लेवल पे एक दूसरे का ध्यान नहीं देते। Directing क्या कर रहा है यहाँ पे, रिलेशनशिप, टीम वर्क को बिल्ड करने की कोशिश कर रहा है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे अब हम बात करेंगे importance of directing को लेके। भैया Importance क्या है directing का, तो जैसे हमने बात किया भाई कंसेप्ट आपको समझ में आ गया, फीचर आपको समझ में आ गए, तो यहाँ पे Importance तो समझ में आ ही जाएगा, क्या ही समस्या है समझने में। पहला इनिशिएट एक्शन पढ़ चुके हम, टू इंटीग्रेट एम्प्लॉयज एफर्ट, सबके एफर्ट्स को एक साथ करना है क्योंकि सब अलग अलग उद्देश्य के साथ है। माइंड यू, ये चीज़ ध्यान रखना, हर किसी की नीड अलग है, हर कोई जो जॉब कर रहा है उसकी पर्पस, उसका जो आ, पीछे जो बोलते हैं ना इसका पर्पस, उन सबके पर्पस अलग होते हैं। समझ में आ गई बात? किसी को सर्वाइव करना होता है, किसी को अपनी एक्सपेंसेस को बियर ऑफ करना होता है, किसी को भाई घर बैठा कुछ कर नहीं रहा हो, हर किसी के रीजंस अलग होते हैं। तो जो कोई काम करे, जैसे मान लीजिए कोई बंदा काम करने आ रहा है, ठीक है, अब वो ठीक है ठीक है मिल जाए ठीक है, नहीं मिले ठीक है, तो उसका रीज़न ही कुछ नहीं है, उसको टेंशन ही नहीं किसी चीज़ की। आप कब तक किसी आदमी को मोटिवेट कर सकते हो? जब उसकी कोई रिक्वायरमेंट है और उस रिक्वायरमेंट को आप फुलफिल करोगे तभी वो मोटिवेट हो सकता है। भाई किसी को भूख लग रही है, आपने बोला तू अगर काम करेगा तो मैं तेरे को दो वक्त की रोटी दूंगा, उसको दो वक्त की रोटी नसीब नहीं हो रही तो वो काम कर लेगा क्योंकि उसको ज़रूरी है उस समय वो चीज़। समझ बात? तो यहाँ पे इंटीग्रेट करना एम्प्लॉयज के एफर्ट, क्योंकि सबकी सोच, प्रोसेस, थॉट क्या है, सब कुछ अलग है। मीन्स ऑफ मोटिवेशन, ठीक है, bring stability and balance in the organisation to facilitate change. ये पांच पॉइंट हम एक एक करके रीड करते हैं। पहला point, initiate action. In the directing function, superior directs the action of employees towards the predetermined goals of the organization. If the directing function is executed successfully, then it result in unity of direction. ठीक है, क्या बोलना चाहता है यहाँ पे? That in directing function, superior directs the action of employees. Superior क्या कर रहा है? Employees के एक्शन को डायरेक्ट कर रहा है, भैया वो कैसे काम करना है, किस तरह से काम करना है, किस डायरेक्शन में काम करना है।
और डायरेक्शन किस लिए होते हैं बेटा? उस ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स जो है प्री डिटरमाइंड है, इस गोल को अचीव करना है, इसलिए तो काम करा रहे हो वहाँ पे। भैया आपको ये काम करना है, आपको ये टारगेट अचीव कर लेना है, आपको ये कर लेना है, क्योंकि हमारा गोल ये है। भाई अगर गोल मान लीजिए आपका पाँच हज़ार यूनिट बनाने का है, तो सारा जो काम होगा, जितने भी एफर्ट डाले जाएंगे उस पाँच हज़ार यूनिट को अचीव करने के लिए करे जाएंगे। रॉ मटेरियल भी उतना मंगाया जाएगा, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट उतना ही काम करेगा, सेल्स डिपार्टमेंट उसको उतना ही बेचने की कोशिश करेगा। तो सभी का क्या होता है, प्री डिटरमाइंड गोल होता है। तो प्री डिटरमाइंड गोल के हिसाब से सबको क्या करना है, डायरेक्ट किया जाता है। That is to initiate the action. Second, to integrate employee effort. In an organization, number of employees are working at different levels with different authority and responsibility. Their efforts are integrated and coordinated with the help of directing function. ऐसे बताया क्योंकि एक ऑर्गेनाइजेशन में बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं, सिर्फ दो जन तो काम नहीं कर रहे, एक जना काम नहीं कर रहे। A group of people, number of people are working. They came from a different background, different cultures, different thought process. तो उनकी थॉट प्रोसेस को साइड करके और उनकी एफर्ट को इंटीग्रेट करना ज़रूरी है। कोई सुपीरियर लेवल पे काम कर रहा है, कोई सबॉर्डिनेट पे काम कर रहा है, सुपीरियर पे काम कर रहा है, उसको अलग ही अपनी वो ईगो में चल रहा है भाई, ठीक है, मैं मैनेजर हूँ, मेरे ऐसे कैसे बोल दिया तूने, ठीक है, मैनेजर से इस तरह से बात नहीं कर सकते आप लोग, समझ रहे हो, वो अलग ही लेवल पे चल रहा है। सबॉर्डिनेट वो अलग ही अपने टेंशन में चल रहा है, समझ रहे हो? तो यहाँ पे जब सब अपने अपने टेंशन में चलेंगे तो फिर अपने अपने टेंशन के हिसाब से काम करेंगे। जब अपने अपने हिसाब से काम करेंगे तो फिर तो क्या होगा, सब, अ, भेड़ बकरी की तरफ इधर उधर फैलेंगे, कोई भी एक दिशा में नहीं चलेगा। एक दिशा में चलोगे नहीं तो फिर सारा ही नुकसान गुड़ गोबर हो जाना है। Next, means of motivation. Motivation is very important element of directing. Directing function develop the feelings of belongingness and encourage employees to their best ability. Directing does not means giving order only, जैसे मैंने बताया आपको कि directing सिर्फ डायरेक्शन वाला नहीं है, इसमें मोटिवेशन क्या है, क्योंकि कॉम्प्लेक्स है, इसमें मोटिवेशन भी है, इसमें लीडरशिप भी है, इसमें कम्युनिकेशन भी है। क्योंकि यहाँ पे हर एक चीज़ का कब इस्तेमाल करना आपको देखना पड़ेगा, डिपेंडिंग अपॉन द जिस बंदे को आप गाइड कर रहे हो, उसका सेंस क्या है, उसका भी माहौल कैसा है, उसका दिमाग कैसा है, वो मेंटल स्टेटस कैसा है, उसको किस तरह की लालच दे के आप कार करवा सकते हो। छोटे बच्चों को बोलते हैं ना, इस बार अच्छे नंबर आएंगे तो तेरे को गाय, बाइसिकल दिला दूंगा, इस बार तेरे को गेम, वीडियो गेम दिला दूंगा, ठीक है, इस बार तेरे को घड़ी दिला दूंगा। तो क्या कर रहे हो, मोटिवेट कर रहे हो, समझ गए बात, ठीक है। So that is motivation is very important element of directing. Directing function develops the feeling of belongingness and encourage employees to best ability. ठीक है बेटा, चलिए अगली बात करते हैं। अगले दो पॉइंट्स बच रहे हैं हमारे, that is bring stability and balance in the organization and facilitate the changes.
Employees working at different levels, they develop a different attitude. Does directing function help to create a balance in the organization? Again, वो stability मतलब integrating group effort. And last हम बात करते हैं facilitate change, क्योंकि आप जानते हो कि लोग जल्दी से चेंज एक्सेप्ट नहीं करते, है ना। जल्दी से कोई चीज़ उनके अगेंस्ट जाएगा तो बोलेंगे नहीं यार हमें यह काम नहीं करना, ये हमारे चीज़ों के खिलाफ होगा, अगर हम ये करना सीखेंगे तो हमारी नौकरी जा सकती है, या फिर हम इसमें बहुत जल्दी एडजस्ट नहीं कर पा रहे। directing वो चीज़ करने में मदद करता है। Sometimes employees hesitate to accept the changes, but through directing function, the changes can be implemented more easily as while giving direction. The superior guide the subordinate that the changes will are better for them also. तो सुपीरियर बताता है, समझाता है, भैया ये ऑर्गेनाइजेशन के लिए तो भला है, साथ ही साथ आपके लिए भी कहीं ना कहीं फ़ायदेमंद ही है। जब ये चीज़ें आप लोगों को समझा दोगे तो लोग बहुत जल्दी उन चीज़ों को एक्सेप्ट कर लेंगे। ये समझाना बहुत ज़रूरी कि ये चेंजेस क्यों हो रहे हैं, साथ ही साथ इस चेंजेस से आपको क्या फ़ायदा मिलेगा। अगर आप सोचो ये बता दो कि ऑर्गेनाइजेशन का फ़ायदा होगा, पर ये देख ले कि उनको पता लगे या वो ये समझ ही नहीं पाए कि उनका कोई फ़ायदा होगा या नहीं होगा, तो वो चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। आप उनको जब बताओगे भैया आपको क्या होगा, फ़ायदा मिलेगा, आपको ये फ़ायदा होगा अगर आप क्या करते हो, इन चेंजेस को एक्सेप्ट करते हो, फिर वो क्या कर लेंगे, उस चीज़ को जल्दी से एक्सेप्ट कर लेंगे। इसी के साथ जैसे कि कहते हैं चलो भैया घूमने, डिसमिस। अगली क्लास में फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। Till then take care, see you, tata, Shaba खैर एंड बाय बाय।